हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आपके मन में बहुत से क्वेश्चंस होंगे, उनके जवाब मैं दूंगी, थोड़ा सा रुकिए, सब्र कीजिए। तो यहाँ पे देखिए, मैं चांदनी चौक से पापा जी और मैं मेट्रो से आए थे। ये हुडा सिटी सेंटर है गुड़गांव का। यहाँ से सीधा ऑटो मिल जाते हैं आगे के लिए, आपको जहाँ भी जाना हो। और पापा जी ने अपने लिए चश्मा ख़रीदा था, अपने लिए जूते ख़रीदे थे चांदनी चौक से शॉपिंग में। और मैंने खुद के लिए तो कुछ नहीं ख़रीदा, लेकिन हाँ विहान के लिए मैंने मोटू पतलू जो खिलौना होता है वो ख़रीदा था। इसके अलावा बर्तनों का सेट मैंने विहान के लिए ख़रीदा, जो विहान को बहुत पसंद आया था। और विहान के लिए मैंने चप्पल ख़रीदी थी पचास रुपये की। पैसे ज़्यादा शॉपिंग नहीं करी, सोच के तो बहुत कुछ गई थी, लेकिन मैं ना बेफिजूल का सामान नहीं ख़रीदना चाहती थी। मैं सिर्फ वो ही लेना चाहती थी जो अच्छा लगे, मुझे पसंद आए। और दुकानों पे आपको बताया ये था, मैंने साइकिल पसंद करी थी, लेकिन उसको लाना मुश्किल था साइकिल को, तो इसीलिए वापस करनी पड़ी मुझे। बाकी जो प्रॉपर चांदनी चौक में जो दुकानें होती है ना खिलौनों की, वो मेरे मेरे को नहीं, पापा जी ने दिखाई नहीं, वो मैंने नहीं देखी है, जहाँ पे मतलब सस्ता सामान भी मिलता हो और अच्छा सामान भी मिलता हो। तो कोई बात नहीं, चलो वैसे भी बच्चे के पास मेरे बहुत सारे खिलौने हैं, कभी देख लेंगे, अभी तो ज़रूरत भी नहीं थी टॉयज़ वगैरह की। तो यहाँ पे इतनी ज़्यादा थक गई थी ना मैं, मुझे इतनी तेज़ प्यास लग रही थी। तो ये ना भैया दो तरीके का लेमन बनाते हैं, ये हर यहाँ ना हर जगह दिल्ली में ये लेमन हर जगह ही मिलता है। ये तीस रुपये का ग्लास मिलता है, कहीं भी पी लो आप, चाहे चांदनी चौक में पी लो, चाहे हुडा सिटी सेंटर में पी लो। और ये भैया नमक बहुत डालते हैं इसमें, तो पूछ रहे थे कौन सा वाला डालना है इसमें, तो मैंने कहा लेमन वाला ऐड कर दो। और ये बोलते ऑरेंज वाला, मुझे समझ नहीं आया, ऑरेंज तो मीठा होता है, मीठे में नींबू कैसे ऐड करेंगे, ये थोड़ा सा अजीब लगा मुझे। बट कभी क्या पता मे बी टेस्ट अच्छा होता हो। तो मैंने ये वाला पिया था क्योंकि मेरे को इतनी तेज़ प्यास लग रही थी। पापा जी बोलते गन्ने का जूस पी ले, साथ में ही मिल रहा था। मैंने कहा नहीं पापा जी, प्यास नहीं बुझती गन्ने के जूस से, और प्यास लगती है क्योंकि गन्ना होता है मीठा। उसके बाद भी हमें घर पहुंचते पहुंचते करीबन आधा घंटे से ज़्यादा लग गया था टाइम, क्योंकि हम इतना पैदल चले, ऑटो भी हमने दो दो तीन तीन बदले। उसके बाद यहाँ पे कुछ दुकान थी, यहाँ पे पापा जी ने कहा कि सेब ले लेते हैं विहान के लिए, लेने हैं तो देख ले। तो मैं बोलती पापा जी मैं रेट पूछती हूँ, अगर सस्ते मिलते हैं, वरना तो मैं Hisar से ही ले लूँगी, अगर यहाँ पे सस्ता मिला सेब तो मैं ख़रीद लूँगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा ना रेट वही था, सेम था जितना Hisar में मिलता है। तो मैंने सेब ख़रीद लिए थे, सौ रुपये के सेब ख़रीदे थे मैंने। उसके बाद ये देखो विहान के हाथ में रख दिए थे मैंने आते ही मोटू पतलू, और साथ में विहान को मैंने बर्तनों का सेट भी था। यहाँ पे विहान मम्मी के साथ ही बैठा हुआ था आराम से, और मम्मी बोलते कि एक दो दिन और रह ले, मेरा मन लगा हुआ है विहान की वजह से, अच्छा लग रहा है मुझे भी यहाँ पर, तुम देखती हूँ तुम्हें। तो मैंने मना करा मम्मी को, मैंने कहा मम्मी मेरा वो दिक्कत नहीं है, एक दो दिन और रहने को चलो मैं रह लूँ, लेकिन बच्चे का सोचना पड़ेगा ना उसके। और दूस पता है तीन कारण थे मेरा एकदम से Hisar आने का।
पहला कारण तो ये था कि मेरा कुछ प्रमोशनल वीडियो बनानी होती है मुझे और वो सामान मेरा Hisar में रखा हुआ था। अब मान लो मेरे को डेट है कि बीस को देनी है तो मेरे पास सामान भी तो होना चाहिए ना बनाने के लिए वीडियो तो वो सारा Hisar में था तो मुझे Hisar जाना ही था, चक्कर तो मेरा लगना ही था अभी। और दूसरी कारण था कि विहान का स्कूल और ट्यूशन, अगर विहान को भी मैंने स्कूल में नहीं भेजना भेजना शुरू किया होता ना, तब तो चाहे मैं एक महीना भी रुक लेती, मुझे क्या दिक्कत थी, आप ही बताइए ना। मैं तो बल्कि यहाँ पे यहाँ पे ना इतनी जिम है ना, आपको पता ही है गुड़गांव में तो जिम इतनी ज़्यादा है, Hisar में तो फिर भी दिक्कत आती है। तो यहाँ पे तो मैं जिम भी ज्वाइन कर सकती थी क्योंकि मम्मी भी यहीं रह रहे थे अभी इस टाइम, तो मुझे दिक्कत क्या होती।
विहान दे देना।
नहीं दूँगा मैं।
क्या है ये?
नहीं ये तो केक है।
किसका केक है?
ये मेरा केक है।
मिल गया?
मिल गया केक। इसमें सारे केक है।
दिखा कितने केक हैं।
सारे केक। देख इसमें सारे केक है।
दिखा। दिखा कितने हैं।
सारे केक है।
हाँ हाँ हाँ।
इसमें सारे केक है।
ओ तेरी।
इसमें सारे केक। इसमें सारे केक मिल गया इसमें सारे केक बोलता है।
ये विहान के मामू ने विहान के लिए केक मंगवा दिए थे। मुझसे पूछा था क्या खाता है ये, तो मैंने कहा ये ना इस तरीके का जो केक है ये तो पसंद करके खाता है, तो मंगवा दिया था। ये पूरा डब्बा था, I think एक सौ अस्सी रुपये का था, इसमें अठारह केक थे, दस रुपये का एक पीस पड़ा था, तो मैंने दो पीस खा लिए थे रात को बैठे बैठे। और मैंने फिर रात को एक कोका कोला भी पी थी। और मुझे यहाँ हँसी इसलिए आ रही थी, नीचे से विहान मेरा को खींच रहा था कि मेरे को भी दे, मेरे को भी पीनी है। एक्चुअली क्या है ना कि मैंने सोच के ही आई थी मैं कि मैं यहाँ पर रहूँगी तो डाइटिंग बिल्कुल नहीं करूँगी, जो दिल में आया मीठा क्या आड़ कबाड़ सब कुछ खाऊँ पीऊँगी, लेकिन फिर घर जाके ना फिर मैं अपना थोड़ा सा डिसिप्लिन के साथ चलूँगी और अपना वज़न घटाना है मुझे अब प्रॉपर, क्योंकि अब मैं सीरियस हूँ, क्योंकि मेरा वज़न सच में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। मुझे खुद को पता है, एक होता है ना बंदा अपना शरीर देखता है, तो मुझे देख के ही समझ में आ रहा है कि मैं बहुत मोटी हो गई हूँ अभी इस टाइम। तो ये देखो, ये सुबह का टाइम था, साढ़े चार, चार पचास का, चार पैंतालीस, हाँ चार पैंतालीस, चार पचास का टाइम था। घर से हम चार बज के चालीस मिनट पर निकल गए थे और ये ऑटो किया हमने, उसके बाद ये देखो कैब ले ली थी। तो यहाँ पे चार सौ रुपये लगे थे, देखो आप, मतलब चार सौ रुपये में इन्होंने, इन, ये ना फैमिली कैब थी, मतलब इनमें हस्बैंड और वाइफ थे। तो विहान तो रास्ते में पूरे रास्ते सोता हुआ आया था, एक डेढ़ घंटा मैं भी सो गई थी, नींद आ गई थी मुझे भी। तो थोड़ा सा इस तरीके का नज़ारा था। और सुबह हमने पाँच बजे बैठे थे इस कैब में, और इस कैब ने ना सात बज के पैंतालीस मिनट पे ना मैं अपने घर पे पहुंच चुकी थी। ये नहीं कि बाहर सोसाइटी में, घर पे ही आ गई थी इतने बजे तक तो मैं।
आल।
तो फाइनली हम आ गए हैं Hisar. और मैं आज सुबह, विहान हम कितने बजे चले थे? सुबह पाँच बजे चार पैंतालीस पे हम घर से निकले थे, पाँच बजे हमने कैब करी थी और पाँच बजे के बाद सात पैंतालीस पे हम यहाँ पर पहुँचे थे।
उधर नहीं जाना।
हाँ और आठ बजे हम सुबह पंद्रह मिनट में मैंने फटाफट निकल के यहाँ आ गए।
आपको आना।
मैं कहा आज इसका स्कूल मिस नहीं होगा, टाइम से सुबह पहुँच तो गए हैं तो स्कूल तो भेज ही दूँ बाबू को, यूनिफॉर्म नहीं पहनाई। मैंने कहा घर के इन्हीं कपड़ों में चला जाएगा, एटलीस्ट जाए तो सही आज। ये आलू के पराठे ना पापा जी ने सुबह बनाए थे, मतलब बिल्कुल ही सुबह अर्ली मॉर्निंग साढ़े चार बजे से भी पहले उठ के तीन पराठे पैक किए थे। उनमें से एक पराठा मैंने विहान के टिफ़िन में डाल पैक कर दिया, ये दो पराठे रखे थे। मैं कहा हम भी नाश्ता कर लेते हैं, साथ में हरी मिर्ची का अचार है। आपकी ना आधी टेंशन ख़त्म हो जाती है जब आप इतना ट्रैवल करके घर आओ और आपको घर एकदम सेट मिले, पूरा सफाई करके घर से आई थी, एक झाड़ू भी लगाने की ज़रूरत फील नहीं हो रही है, इतना घर साफ है पूरा इस टाइम। तो थोड़ा सा आराम भी कर सकते हैं इस मामले में, है ना। तो देखिए मैंने विहान की वजह से ही ये फ़ैसला लिया, मुझे बहुत ज़रूरी इस वीडियो में बातें करनी है। पहली बात तो ये कि मैंने ना वहाँ पे भी बात करी थी, पापा जी से भी बात करी थी और पापा जी और सब एग्री थे, बस मम्मी नहीं मान रहे हैं। मैंने मम्मी को ये बोला हुआ है, वो उनको ये पता है मेरे मम्मा का क्या है नेचर, वो पैसे की तरफ देखते हैं, वो सोचते हैं पैसे लगेंगे, टेस्ट करवाएंगे, यहाँ Hisar में सरकारी हॉस्पिटल में फ्री में हो जाते हैं टेस्ट, है ना, तो वहाँ करवा लेंगे। तो देखो मेरे मम्मी का मैंने बोला है कि बस एक K F T kidney function test और एक शुगर का, बस ये दो टेस्ट करवा करवा दे। मैंने बोला है मम्मी को बस ये दो टेस्ट, और चाहे तीसरा कोई भी टेस्ट मत करवाओ, है ना, क्योंकि इसका कारण है कि क्योंकि ना मैंने नोटिस किया है, देखो मम्मा के बाथरूम में झाग बन रहे हैं और वो झाग ना मेरे पति के बना करते थे, ऐसे ही सेम टू सेम झाग जैसे मम्मी के बन रहे हैं, मतलब मम्मी के कम बन रहे हैं, मेरे हस्बैंड के तो इससे ज़्यादा ही बनने लग गए थे, जब उनकी बीमारी बढ़ने लगी ना तो बढ़ने लग गए थे झाग बनने। तो ये ना प्रोटीन की लीकेज होती है, यूरिन में हो जाती है। इसके दो ही कारण होते हैं, या तो आपकी शुगर है, क्योंकि मेरी मम्मी मीठा बहुत खाते हैं वैसे भी, तो उनको एक बार इस उम्र में चेक करवाना भी चाहिए, और दूसरा है कि किडनी की जब दिक्कत होती है ना तब ये चीज़, और क्योंकि मम्मी के घुटनों में भी दर्द रहता है, और मम्मी का अभी पिछले कुछ दिनों में मम्मी यही कह रहे थे कि उनका जी खराब हो रहा है, उनको ना खाने की इच्छा कम हो रखी है, तो इसका कारण हो सकता है थोड़ा सा कोई इन्फेक्शन हो सकता है, है ना, बॉडी में इन्फेक्शन हो। तो यही बात मैंने बोली थी, बात करी थी पापा जी, पापा जी और तो दिखाने को राजी है वहाँ पे सब, मम्मी नहीं मानते हैं, मम्मी नहीं जा रहे हैं। मैं कहा एक बार बस ये वाले टेस्ट हो जाएं ताकि मैं, मेरे भी दिमाग से टेंशन कम हो, मेरे, मेरे को भी टेंशन रहती है, मेरे को लगता है कि कहीं कुछ दिक्कत ना हो, क्योंकि जिस हिसाब से, क्योंकि देखो इस उम्र में साठ बासठ की उम्र में कोई ना कोई देखो कुछ ना कुछ दिक्कत तो शरीर में बनती ही है इस उम्र तक, हमें इसी उम्र में दिक्कतें होने लग जाती हैं, है ना। तो एक बात और मुझे आपको बतानी थी, आज जब मैं कार में जा रही थी ना तो जो अंकल आंटी थे उन्होंने ना मतलब बस वही है नॉर्मली बात हो रही थी तो मैंने बताया, वो बोलते कि आप यहाँ Hisar में किसके पास रहते हो, कौन है? तो मैंने बोल दिया कि यहाँ पे मैं सिंगल अकेली ही रहती हूँ। बोलते आपके ससुराल मैंने फिर बताना पड़ा, मैंने बताया कि हाँ ऐसे ऐसे हस्बैंड की डेथ हो गई थी, मेरा पत, मेरा बच्चा उस टाइम पैंतालीस दिन का था जब एक्सपायर हुए, फिर कैसे हुई डेथ वो भी मैंने बताया था। तो ये सब बातें चल रही थी, तो वो सब मुझे बोलते, समझा रहे थे काफ़ी, बोलते आप दो सेकेंड मैरिज के बारे में सोचो। वो वो ऐसे बोलते कि देखो अभी तो आपको पता नहीं चलेगा, फ़र्क नहीं लगे पड़ेगा कि आपने शादी करी ना करी, अभी तो आपके दस पंद्रह साल आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जब आप चालीस की उम्र में आओ से क्रॉस करोगे ना फोर्टी फोर्टी फाइव, तब आपको समझ आएगी ये चीज़ कि ये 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 मतलब शादी उस टाइम आपको लाइफ पार्टनर की एक्चुअल में उस एज में ज़रूरत होती है, क्योंकि बच्चे भी बड़े हो जाते हैं तब तक, अपनी लाइफ में सेटल होने लग जाते हैं। अभी तो आपको पता नहीं चलेगा, छोटा बच्चा है उसको पालने में ऐसी टाइम निकल जाएगा। तो उन्होंने मेरे को काफ़ी बोला, वो समझाया, बोलते नहीं दोबारा अपनी लाइफ को सेकंड चांस दो। मैंने उनको ये बोला, मैं कहा मेरा मन नहीं करता शादी करने का सेकंड दोबारा, अब ऐसे ही है। तो फिर वो बोलते नहीं आप सोचो इस बारे में, अपना करो सोचो। तो फिर मैंने कहा ठीक है मैं सोचूंगी इस बारे में। यही बात हुई। उसके बाद फिर विहान को भी छोड़ के आई स्कूल, उसके बाद मैं यहाँ पर आ गई। तो देखिए सेकेंड मैरिज का ऐसा है मेरा कि बस वही है, क्या <laughs> बोलूँ मैं आप लोगों से, बस ये बोलूँगी कि ना एक बार ना मेरा इस घर का सारा लोन ख़त्म हो जाए, थोड़ा सा विहान के लिए मैं पैसे जमा कर लूँ, फिर कोशिश करूँगी, थोड़ी सी कोशिश करूँगी मैं इस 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 मामले में सेकंड मैरिज के उसमें। बट अभी कुछ, अभी मैं इस साल तो बिल्कुल नहीं सोच सकती सेकंड मैरिज का, क्योंकि अभी जब तक मेरे अगले छः महीने नहीं सोच सकती मैं कि मैं दूसरी शादी करूँ, ये करूँ। और क्योंकि मेरे को मेरी अभी प्रायोरिटी ना दो कुछ हैं, पहले उनको पूरा करना मेरे लिए अगले एक साल में पहले ज़्यादा ज़रूरी है। मेन तो देखो अभी आपको मैंने बताया कि मेरा वज़न भी बढ़ गया है बहुत ज़्यादा, मेरा वज़न कम से कम भी अभी सात आठ किलो मैं ओवरवेट हो चुकी हूँ पिछले का कुछ महीनों में, बढ़ता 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 इतना आ चुका है मेरा। और वो मेरे को मालूम है, देखो मैं रोट खाना पीना मेरा ज़्यादा नहीं होता कि आप कहोगे निधि रोटी ज़्यादा खाती होगी, खाना ज़्यादा फालतू खाती होगी, मैं खाना ज़्यादा नहीं फालतू खाती। आपने देखा इस वीडियो में भी देखा है, मैं ये कबाड़ ज़्यादा खाती हूँ बाहर का, और ये कबाड़ आपको मोटा करता ही करता है, है ना, आपका वज़न बढ़ाता है, क्योंकि मैं शुगर ज़्यादा इंटेक कर रही हूँ, शुगर की वजह से ही मेरा वज़न बढ़ रहा है। अदरवाइज़ मैं रोटी इतनी नहीं खाती हूँ मैं पूरे दिन में। ऐसा है ना कि मुझे पता भी नहीं चलता, मैं काम में इतनी बिजी रहती हूँ कि मैंने खाना खाया नहीं खाया। आप सोचो तो मुझे अब अपना पहले तो वजन पे कंट्रोल करना है, क्योंकि मेरे को भी पता है देखो शादी करके जिम्मेदारियां ज़िंदगी में ऐसी आती है ना कि आप खुद के ऊपर नहीं कुछ भी, आप खुद के लिए कुछ नहीं कर सकते फिर।
बहुत मुश्किल हो जाता है करना, अपने लिए टाइम निकालना मुश्किल हो जाता है और जिम्मेदारियाँ बढ़ती हैं। तो पहले देखो अपनी, अपने लिए जो तुझ आपको करना है पहले वो कर लो, है ना, उसके बाद फिर आगे देखो। तो अभी के लिए मेरा यही एक है कि मुझे अपना पहले तो लोन पूरा मैं ख़त्म कर दूँ सारा, दोनों घरों की रजिस्ट्री करवा दूँ ये दोनों फ्लैट्स, ठीक है। और इसके अलावा विहान के नाम बहुत ज़्यादा नहीं, दो लाख रुपए भी मैंने विहान के लिए जोड़ के रख लिए ना, मुझे फिर टेंशन नहीं होगी। मुझे इतना पता है कि कल को कुछ भी पढ़ाई में या कुछ भी बीच में अगर मुझे घर भी बैठना पड़ा, मैं ये सोचती हूँ कि देखो मान लो मैंने सेकंड मैरिज करके बाई चांस ऐसा टाइम आया मेरी मेरी लाइफ में कि मैं नौकरी नहीं कर पा रही, तो पता नहीं कोई और लगाए ना लगाए मेरे बच्चे की पढ़ाई पे पैसा या कुछ भी हो, तो मेरे को तो लगाना है ना, तो मेरे को थोड़ा सा उसके लिए सेविंग करनी है विहान के लिए, ये बात है। और थोड़ा सा मुझे अपने ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान देना है अभी इस टाइम, सच मायने में बोलूँ तो, और विहान के ऊपर भी। तो अभी अगला छः महीने से एक साल, है ना, ज़्यादा नहीं कह रही, शायद अगले छः महीने, हाँ चलो मैं अगले छः महीने में खुद को और अपने बच्चे को देना चाहती हूँ, अपनी लाइफ को थोड़ा सा देना चाहती हूँ। अब अगले छः महीने के बाद अभी क्या चल रहा है, अभी चल रहा है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च, हाँ मार्च तक, मार्च के बाद मैं पक्का सोचूंगी, मैं सच में सीरियस नोट पे सोचूंगी शादी के लिए। अभी छः महीने तो मैं नहीं सोच रही हूँ, अप्रैल में सोचूंगी, और वो भी मुझे देखते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि मैं बहुत सीरियस होके सोचूंगी कि नहीं मुझे अभी करना है ऐसा करना है, बस मैं कैजुअल होके सोचूंगी, मतलब होता नहीं कि देखते हैं चलो कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं शादी, उस तरीके से, है ना, थोड़ा लाइटली लेंगे चीज़ों को, तो देखेंगे, है ना, आगे के लिए। आगे का फ्यूचर तो देखो लाइफ में किसके साथ क्या होना है, क्या ज़िंदगी है, किसी को भी कुछ भी नहीं पता है। बट वो चीज़ कई बार मन में आ जाती है ना कि ना करनी ही नहीं है पास्ट एक्सपीरियंस से कि यार इतना कुछ तो झेल लिया है ना, इतना कुछ तो हुआ, तो मतलब माइंड माइंड में वो चीज़ें जो बैठ जाती है ना नेगेटिविटी, उस नेगेटिविटी को भी निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है कि देखो ये होता है वो होता है। तो यही मैं कह रही थी कि चलो कोई बात नहीं, हम करेंगे। अभी मेरे को बस अपना सबसे पहले तो मैंने अभी आपको सेवेंटी फाइव डेज़ वाला बताया है ना, वो आज से मैंने शुरू किया है। इसमें मुझे बहुत सारा पानी भी पीना है, अपना थोड़ा सा वर्कआउट में मतलब थोड़ा पैदल भी चलना है, थोड़ा सा अपने अपने ऊपर भी। अब मैंने कहा है कि अब मैं आज से मैंने छोड़ दिया, मैं नहीं खाऊंगी ना मीठा खाऊंगी, अगले पिचहत्तर दिन कम कर दूंगी बिल्कुल। और थोड़ा सा अपना वेट लॉस, क्योंकि मेरा आपको भी पता है, देखिए आज मैं इस वीडियो में कुछ ज़्यादा ही बातें कर रही हूँ। मैंने आपको बताया था कि मेरा इस साल का एम था कि मैं दोनों घरों की रजिस्ट्री एंड तक दिसंबर तक करवा के फ्री हो जाऊंगी, अपना वजन भी पूरा ख़त्म कर दूंगी, बहुत सारी किताबें भी पढ़ूंगी। मैंने बहुत से एम्स बनाए थे 2024 2023 को लेके, आप सबके साथ शेयर भी करे थे, लेकिन मेरा एक भी एम अभी तक पूरा नहीं हुआ। आप सोचो, कुकिंग की भी रखी थी, कुछ मैंने बनाया था ना अपना एक विजन बोर्ड कि ये चीज़ें मुझे पूरी करनी है इस साल। आप यकीन मानोगे उनमें से एक चीज़ भी मेरी अभी तक पूरी नहीं हुई। हाँ छोटी मोटी पूरी हुई है, जैसे घर का मैंने आगे का सोचा था ये करवाऊंगी काम, रसोई का, घर का काम पूरा हुआ है, पर अभी तक कुछ भी पूरा नहीं हुआ है। अभी तक इस घर का लोन तीन लाख का अभी भी बचा हुआ है। दोनों घरों की रजिस्ट्री मतलब साढ़े चार लाख का काम तो बचा हुआ है पूरा, साढ़े चार लाख का। और महीने कितने बचे आप देख लो। एक सैलरी मेरी आएगी सितंबर में, एक अक्टूबर में, एक नवंबर में, एक दिसंबर में। चार सैलरी में मैं इतना कहाँ से कर लूँगी? क्योंकि और बाकी भी है, मेरी किश्तें भी जाती हैं बाइक की। तो यही बात है, कम से कम अगर मैं घर का नहीं कर सकती तो मैंने कुछ और एम्स बनाए थे, अपने वज़न को लेके एम बनाया था कि इस साल के एंड तक मैं साठ किलो पे अपना वज़न ले आऊँगी। तो अभी चार महीने हैं जो भी तीन अगस्त, सितंबर, अक्टूबर हाँ तीन महीने में कम से कम अपना वज़न ही कम कर लूँ, कम से कम खुशी तो होगी, एक आधा गोल तो पूरा किया जो लिखा था डायरी में कि ये पूरा करना है, कुछ तो करूँ उसमें से, कुछ बुक्स पढ़ लूँ। ज़रूरी नहीं है ना सारे गोल्स आपने बनाए हो, मान लो आपने सात गोल्स बनाए थे 2023 को लेके कि आपको पूरे करने हैं तो कम से कम उसमें से तीन तो पूरे करूँ मैं सात में से, है ना तो अच्छा लगेगा, कुछ तो किया, वरना क्या, है ना। तो ठीक है जी, चलिए इस वीडियो को मैं ही एंड करती हूँ, नेक्स्ट वीडियो फिर कंटिन्यू करती हूँ। मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Bye bye, take care, lots of love.